हरे कृष्णा मैं हूँ जोट्साचार डॉक्टर विंद्र पाठी आप देख रहें लक्त गुरुकारक्रम लक्त गुरुकारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे तुलाराशी के जातकों के भारे में कि जो तुलाराशी के जातक है उनके लिए अकालखन कैसा चल रहा है आज आपको किस फिल्ड में सफलता मिलेगी और बैपार की दिशा क्या होगी राजनितिक इस्थिति क्या होगी समाजिक इस्थिति आपके क्या हो सकती है घर परिवार में आज आप क्या कर सकते हैं इसके भी बारे में आज हम आपसे बात करेंगे और आज आज आपकी माली हालत कैसी होगी दूर देश की यात्रा का क्या योग रहेगा इस सारी बात है जम आप से करेंगे और आज आपको संतान सुख कैसे मिलेगा महिला मित्रों का सहयोग रहेगा या सहयोग रहेगा भूमी बहुंस आज आपको लाब मिलेगा नुक्सान हो सकता है ट्रेडिंग या सेयर के छत्र में अगर आप पूजी निवेश करते हैं तो आपके लिए नुक्षान दायक होगा, एलाब दायक होगा, इस सारी बात है जिम आपको बताएंगे, मित्रों की क्या भूमिका रहेगी, इस पर भी आजम आप से बात करने वाले हैं, आपको उपाय क्या करना है, सौधनिया क्या बरत अब आईए हम बात करते हैं तुला राशी के, तो जो तुला राशी के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत महतपूर्ण है, आज आपको चतुर्दिक लाभ मिलेगा, सफलता मिलेगी, माली हलत अच्छी होगी, देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है, रोग औ की सलाह का कोई काम न करें, आपने कुछ हैसे मित्र हैं जो आपको धोखा दे सकते हैं तो उनसे सौधानी बरतने की जरूरत है, महिला मित्र से दूरी बना ले नहीं ता परिशानी में पढ़ सकते हैं, आज आपको कोई अग्याद ब्यक्ति से धोखा मिल सकता है, और किसी भ एलेस विवहार लोगों को बड़ा प्रिये लगेगा, और आज आपके अध्यात्मिक प्रगति बढ़ेगी, मान संबन बढ़ेगा, समाजिक परतिष्णा में ब्रेद्धी होगी, अनिच्छत्रों साज आपको धनलाब होते हुए दिख रहा है, आपके अपने उचस्तों न प्रानिब कर रहा हैं, तो संतान सुख के लिए, संतान प्राप्ति के लिए आपका समय सुरणिम चल रहा है, जदि आप लेखन कारेच चाहते हैं, आपके प्रतिष्णा में ब्रेद्धी होगी, अपने चीजों को समझें और अपने को उसका हल निकालना ही आपके लिए व् भगवत भजन के प्रतिवी अपनी इच्छा को बढ़ावे, अपनी इच्छा को मजबूत करें, आपका पूजा पाट से अरुची हो रहे हैं, तो इससे बचना है, और भागे साज आपके सारे कारे संपन होंगे, दामपत्य जीवन बहुते शुख में व्यतित होगा, आज आ आपको उपाय क्या करना है, आज आपको उपाय करना है कि दूध हिसे बनी मिठाई, या दूध हिसे बना खेर, या पंच्छमिवध को खेर बना करके भगवान स्री गडेशु को अर्पित करें और मंदिर में अर्पित कर दें, इसके बाद सफेद रंग का पुस्थ चढ़ में आपके लिए बेहतर रहेगा और आपके लिए सुभंक दो है और सुभरंग नीला है हरे क्रिश्न